अमेरिका के कोलोराडो स्टेट के एक शहर डेनवर में मौजूद है डेनवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट। यूं तो ये एयरपोर्ट देखने में एक आम एयरपोर्ट जैसा ही है, लेकिन गौर से नजर दौड़ाने पर शायद इस एयरपोर्ट में आपको अजीबो-गरीब चीजें नजर आएंगी। और तो और सिर्फ यही नहीं बल्कि इस एयरपोर्ट के अंदर मौजूद सीक्रेट टनल और मिस्टीरियस चेंबर्स इसे इल्यूमिनाटी और दूसरी सीक्रेट सोसाइटी जैसे कि फ्री मेसन से तक जोड़ती हैं। तो आखिरकार क्या है इस एयरपोर्ट का सीक्रेट कनेक्शन और क्यों कंस्पिरेसी थ्योरिस्ट इस एयरपोर्ट को इल्यूमिनाटी से जोड़ते हैं?
The headquarters for our alien overlords, lizard people.
New World Airport Commission.
28 फरवरी 1995 ये वो दिन था जब अमेरिका के सबसे बड़े airport the Denver International Airport का इनॉग्रेशन होता है। ये एयरपोर्ट इतना बड़ा था कि ये 137 किलोमीटर स्क्वायर जितने बड़े लैंड एरिया पर बनाया गया था। लेकिन इस एयरपोर्ट के पब्लिक के लिए खुलते ही कई अजीबो-गरीब सवाल और मिस्ट्रीज लोगों के बीच फैलने लगती हैं, जिसमें से पहला सवाल था कि इस एयरपोर्ट को बनाने में हद से ज्यादा टाइम लगा था, क्योंकि एक्चुअली में प्लान के हिसाब से इस एयरपोर्ट को साल 1993 में कंप्लीट होना था, पर इसकी ओपनिंग सेरेमनी को कई बार पोस्टपोन करना पड़ा। इसी वजह से कंस्पिरेसी थ्योरिस्ट के बीच ये बात फैलने लगी कि इस एयरपोर्ट को बनाने में इतना टाइम इसलिए लगा क्योंकि इस एयरपोर्ट के अंदर सीक्रेट अंडरग्राउंड बंकर्स और दूसरे हिडन टनल सिस्टम का कंस्ट्रक्शन किया गया था, जिसको आम जनता से छुपाया गया। और ये अंडरग्राउंड सीक्रेट बंकर्स को स्पेशली कुछ सीक्रेट ग्रुप्स और एलीट लोगों के शेल्टर प्रोवाइड करने के लिए ही बनाया गया है। इसके अलावा कई कंस्पिरेसी थ्योरिस्ट का ये भी मानना है कि डेनवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट के अंदर पूरा का पूरा सीक्रेट इल्यूमिनाटी हेडक्वार्टर भी बनाया गया है, जहां से वो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर जैसी सीक्रेट मिशन पर काम कर सके। इसके अलावा इस एयरपोर्ट को बनाने में अपने प्लान बजट से $2 बिलियन ज्यादा खर्च हुए थे। इसी वजह से काफी लोग ये मानते हैं कि $2 बिलियन जितना बड़ा अमाउंट खर्च होना ये क्लेम करता है कि एयरपोर्ट के अंदर कुछ ना कुछ तो सीक्रेट बनाया गया है। और तो और इस एयरपोर्ट के एक कंस्ट्रक्शन वर्कर ने ये पुष्टि करी कि इस एयरपोर्ट को बनाने में देरी की असली वजह ये थी कि इस एयरपोर्ट के अंदर 5 सीक्रेट मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बनाई गई थी, जो कि कुछ टनल से भी कनेक्टेड थी। इसके अलावा इस एयरपोर्ट में लगी अजीबो-गरीब आर्टवर्क्स और आर्किटेक्चर इस एयरपोर्ट को शक के दायरे में रखते हैं कि सच में यहाँ कुछ ना कुछ तो अजीब जरूर हो रहा है। जिसमें से पहला स्कल्पचर है डेनवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट में लगा ये जायंट ब्लू हॉर्स, जिसे लोग ब्लू मस्टैंग के नाम से बुलाते हैं और तो और काफी लोकल लोग और कंस्पिरेसी थ्योरिस्ट इस स्कल्पचर को डेविल के नाम लूसीफर से इंस्पायर होकर ब्लूसिफर के नाम से भी जानते हैं। और काफी कंस्पिरेसी थ्योरिस्ट इस हॉर्स को बाइबल में मेंशन 4 हॉर्समैन ऑफ एपोकलिप्स से भी जोड़ के देखते हैं, जो कि कयामत से पहले आने वाली कॉन्क्वेस्ट, वॉर, फेमाइन और डेथ को भी पोर्ट्रे करते हैं। इसके अलावा कई लोग इस हॉर्स को श्रापित भी मानते हैं, क्योंकि जिमनेज नाम के जिस शख्स ने इस स्कल्पचर को बनाया था, इसकी मौत भी इस हॉर्स का कोई पीस उनके ऊपर गिर जाने से ही हुई थी। इस हॉर्स के अलावा भी Denver Airport में कई अजीबोगरीब आर्ट पीसेस हैं, जैसे कि एक ये पेंटिंग जिसमें एक नाजी सोल्जर गैस मास्क पहने हुए दिखाया गया है, जिसकी तलवार की पॉइंट सीधे एक व्हाइट डव की तरफ है। और तो और पूरे एयरपोर्ट भर में ही शैतानी गॉर्गोइल्स, एन्यूबिस जैसे कई और भी आर्ट पीसेस आपको इस एयरपोर्ट में देखने को मिलेंगे, जो ये बताते हैं कि इस एयरपोर्ट में कुछ तो जरूर गड़बड़ है। और कुछ पेंटिंग्स तो जेनोसाइड तक को पोर्ट्रे करती हैं। तो अगर आप इस टाइम पर दुनिया पर नजर डालिए और देखिए, इस टाइम पर भी दुनिया में यही तो होता दिखेगा। इसके अलावा जो अगली चीज कंस्पिरेसी थ्योरीज के बीच काफी फेमस है इस एयरपोर्ट को लेकर, वो है डेनवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट का रनवे। यूं तो देखने पर इसका रनवे एक नॉर्मल रनवे की तरह ही है, लेकिन अगर आप इस रनवे का एरियल व्यू या फिर ऊपर से देखेंगे तो ये रनवे का डिजाइन एक स्वास्तिका की तरह बनाया गया है, ऐसा दिखेगा, जो कि शायद इस एयरपोर्ट को सीक्रेट नाजी ग्रुप से कनेक्ट करता है। हालांकि एक एयरपोर्ट रिप्रेजेंटेटिव से पूछने पर उसने ये बताया कि ये रनवे स्वास्तिका की तरह नहीं बल्कि एक पिन व्हील की तरह है, और इसको इसलिए इस तरह डिजाइन किया गया है कि ताकि किसी भी वेदर कंडीशंस में इस एयरपोर्ट पर फ्लाइट को साइमल्टेनियसली टेक ऑफ या लैंड कराया जा सके। इसके अलावा जो अगली चीज इस एयरपोर्ट के अजीब होने की पुष्टि करती है वो है इस एयरपोर्ट का डेडिकेशन स्टोन, जिस पे बना है ये मेसोनिक सिंबल। और तो और इस सिंबल के नीचे न्यू वर्ल्ड कमीशन को क्रेडिट भी दिया गया है इस एयरपोर्ट को फंड और बिल्ड करने के लिए। फ्री मेसनरी असलियत में एक सीक्रेट फ्रेटर्नल सोसाइटी है जो सच में मिडिल एजेस जितनी पुरानी है, और हमेशा से ही लोग ये मानते हैं कि फ्री मेसन्स दुनिया की सारी पावर अपने कंट्रोल में लेना चाहते हैं। और तो और इस एयरपोर्ट का शायद ये मतलब है कि इसको न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के अंतर्गत किसी सीक्रेट मिशन के लिए फंड किया गया है। और अगर आप इस डेडिकेशन स्टोन में लिखी डेट 19 मार्च 1994 के हर एक नंबर को ऐड करेंगे तो जो ऐड करके नंबर आएगा वो है 33, और नंबर 33 हमेशा से ही फ्री मैसनरी के सबसे हाईएस्ट लेवल माना जाता है। और तो और इस डेडिकेशन स्टोन के अंदर ही एक टाइम कैप्सूल भी रखा गया है, और इस टाइम कैप्सूल को ईयर 2094 में ही खोला जाएगा। हालांकि इस टाइम कैप्सूल के अंदर असल में क्या रखा गया है इसका अंदाजा किसी को भी नहीं है, लेकिन क्योंकि इस डेडिकेशन स्टोन को फ्री मेसन्स ने ही बनवाया है तो कंस्पिरेसी थ्योरिस्ट के हिसाब से काफी हद तक ये चांसेस हैं कि इस सीक्रेट ग्रुप ने कुछ ना कुछ अपने सीक्रेट एजेंडा से रिलेटेड ही बनवाया होगा। इसके अलावा इस एयरपोर्ट के टाइल में कुछ ऐसा सिंबल बना है जिसमें AU और AG लिखा है। हालांकि काफी लोग ये मानते हैं कि ये शायद गोल्ड और सिल्वर एलिमेंट की माइनिंग से रिलेटेड है, लेकिन वहीं कंस्पिरेसी थ्योरिस्ट का ये मानना है कि ये AU और AG असल में ऑस्ट्रेलियन एंटीजन नाम के एक वायरस को रिप्रेजेंट करता है, जो कि इतना खतरनाक होगा जिससे पूरी दुनिया तक खत्म हो सकती है। वहीं कुछ लोग इस एयरपोर्ट में एक सीक्रेट रनवे होने की भी पुष्टि करते हैं, जो किसी सीक्रेट मिशन के लिए ही इस्तेमाल होता है। इसके अलावा एक और कंस्पिरेसी थ्योरी है जो कि लोगों के बीच काफी ज्यादा फेमस है, वो है इस एयरपोर्ट का कनेक्शन रेप्टिलियंस लोगों से। जी हाँ, काफी लोगों के हिसाब से इस एयरपोर्ट के अंदर लिजर्ड पीपल या फिर रेप्टिलियंस रहते हैं, जो कि अपना शेप तक शिफ्ट कर सकते हैं। और इन रेप्टिलियंस का एक ही मकसद है, पूरी अर्थ पर रूल करना। अब चाहे इस एयरपोर्ट का इल्यूमिनाटी कनेक्शन हो या रेप्टिलियंस और फ्री मेसन कनेक्शन, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये कंस्पिरेसी थ्योरिस्ट एयरपोर्ट ऑफिशियल से छुपी हैं। इसीलिए अक्सर एयरपोर्ट ऑफिशियल इन कंस्पिरेसी थ्योरीज का मजाक बनाने के लिए इस तरह के बैनर एयरपोर्ट प्रीमाइसेस में लगाते रहते हैं। अब आपको क्या लगता है कि क्या सच में इस एयरपोर्ट में कुछ ना कुछ मिस्टीरियस या सीक्रेट है, या फिर इस बार शायद कंस्पिरेसी थ्योरिस्ट थोड़ा सा चूक रहे हैं? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।